हेलो बच्चों, आज हम अपना टॉपिक करेंगे article के बारे में। हम इसमें ये पढ़ेंगे कि article होते क्या हैं, हम इसे कहाँ कहाँ करते हैं, हम इसे क्यों करते हैं। देखो, article भी english grammar में एक मेन टॉपिक आपका होता है, क्योंकि ये हमारे article में हमारी इंग्लिश को और परफेक्ट करता है आपका। तो स्टार्ट करते हैं हम कि article होते क्या आपको। What is article? A word that comes before a noun to show whether it's specific specific और जनरल। मतलब article होते क्या हैं, ये एक ऐसे वर्ड होते हैं जो हमेशा नाउन से पहले आते हैं और हमें ये बताते हैं कि article जो आपका है, जो आपका नाउन है वो खास है कि नहीं है, मतलब, मतलब स्पेसिफिक है या जनरल है। अब articles भी देखो उसके दो टाइप्स होते हैं आपके, डेफिनेट एंड इनडेफिनेट। अब डेफिनेट जो आपका article होता है ये केवल स्पेसिफिक नाउन को डिनोट करता है, और आपका इंडिफे-, जो आपका इनडेफिनेट है ये भी, इसमें आपको दो टाइप्स आपके होते हैं, ए और एन। जो आपका ए, ए है ये केवल जनरल नाउन्स को ही आपको डिनोट करता है, और जो आपका एन है ऐसे वर्ड्स में आपका यूज़ होता है जहाँ जो केवल वॉवल से स्टार्ट होते हैं। अब वॉवल कितना आपको होता है तो पता है आपको, केवल पांच आपके होते हैं, ए ई आई और यू। अब जरा करते हैं कि यार एक एक करके कि आपका जो ए होता है ये कहाँ कहाँ आपका यूज़ होता है। देखो ए में आपका पहला आपका आता है it is use before a person name who is not known, मतलब ऐसे पर्सन के नाम के साथ जिसको आप जानते ही नहीं हो। जैसे मैंने बोल दिया कि do you know a Satish Chandra, क्या आप सतीश चंद्र को जानते हो। दूसरा जॉब्स के साथ, जब किसी भी जॉब्स के बारे में बात हो रही है, डेजिग्नेशन के बारे में बात हो रही है, तो वहाँ हमेशा क्या आपका आएगा, ए ही आएगा। और तीसरा आपका आता है कि जब कोई वॉवल यू, यू का ही साउंड करे तो वहाँ क्या आपका आता है, केवल ए आपका है। जैसे मान लो मैंने बोला कि डैश यूटेंसिल, अब देखो यू है पहला आपका, वो वॉवल है आपका, अब ये साउंड क्या कर रहा है आपका, यू, यू का ही साउंड कर रहा है, तो यहाँ क्या आपका आएगा, ए। दूसरा डैश यूनिवर्सिटी, अब देखो पहला वर्ड क्या आपका यू, जो कि एक वॉवल है, बट ये साउंड क्या कर रहा है आपका, ये साउंड कर रहा है आपका एक, और सॉरी यू का कर रहा है, तो यहाँ भी आपको क्या आएगा आपका ए। अब आपका लास्ट आपका आता है if a noun start with a consonant sound, तो a comes before a noun, मतलब ऐसे नाउन्स जो कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रहे हैं। अब कॉन्सोनेंट क्या होता है, देखो अल्फ़ाबेट्स में आपके 26 लेटर आपके होते हैं, जिसमें से पांच आपके क्या होते हैं, वॉवल होते हैं। कौन कौन से होते हैं, ए ई आई ओ यू, और बाकी सारे आपके क्या होते हैं, कॉन्सोनेंट होते हैं। और अगर कोई नाउन कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रहा है तो वहाँ क्या आपका आएगा, ए आएगा। जैसे मैंने बोला डैश पेन, अब पेन क्या है, पेन एक नाउन है, तो भाई वहाँ क्या आएगा आपका, ए आएगा। मैंने बोला डैश टेबल, तो टेबल में पहला क्या आ रहा है आपका, टी का, तो ठीक है कॉन्सोनेंट, तो वहाँ भी आपका क्या आता है आपका, ए का। अब करते हैं यूजेस ऑफ एन। इसका बड़ा छोटा आपका आता है कि यार इसका जो आपको होता है ना कि हाँ वोवल क्या होते हैं, अब क्या हो, मतलब एन का यूज़ आप कहाँ कहाँ कर सकते हो। तो पहले आप समझ लो कि भाई एन का यूज़ कहाँ होता है कि वह शब्द जिनका उच्चारण वोवल से हो, मतलब ऐसे वर्ड जब आप ऐसे नाउन जिसको बोलने से पहले जो आपका साउंड आ रहा है वोवल का आ रहा है, तो वहाँ क्या आपका आता है, एन आता है। सेकंड आपका आता है जब कोई कॉन्सोनेंट अब कॉन्सोनेंट मतलब कौन सा, एच साइलेंट हो तो वहाँ भी आपका क्या आपका आएगा, एन आएगा। फिर आपका आता है, अब देखो पहले समझते हैं इसको कि मैंने बोला डैश आवर, अब देखो कॉन्सोनेंट एच है, अब आप यहाँ कंफ्यूज हो जाओगे कि यार आप तो बोलोगे कि भैया यहाँ तो एच आ रहा है, एच कॉन्सोनेंट, तो यहाँ तो आप ए लगा दोगे, तो ऐसा नहीं है। मैंने क्या बोला पहले ही बोला आपको कि ऐसे वर्ड्स जिनको बोलने से पहले, बोलते वक्त पहला अक्षर क्या आ रहा हो आपका, वॉवल का आ रहा हो। अब देखो मैंने क्या लिखा एन आवर, अब पहला अक्षर क्या है इसका एच, पर एच का यहाँ पे साइलेंट है, बोलने में क्या आपका आवर, तो एक आ रहा है आपका साउंड, तो इसलिए यहाँ पे क्या आएगा आपका एन आएगा। फिर दूसरा डैश ऑनेस्ट, पहला अक्षर क्या आपका आ रहा है ओ का आ रहा है, तो अब ओ क्या आपका होता है वॉवल, तो यहाँ क्या आएगा आपका एन आएगा। तीसरा आपका है जॉब्स के साथ, यहाँ तो भाई बिल्कुल सिंपल ही फंड है आपका कि ऐसे वर्ड जो वॉवल से स्टार्ट हो रहे, स्टार्ट हो रहे हैं या जिनको बोलने से पहले वॉवल का ही साउंड आ रहा है, तो वहाँ तो बिल्कुल आप समझ लेना कि भाई वहाँ क्या आएगा आपका एन ही आएगा। जैसे डैश इंजीनियर, अब इंजीनियर साउंड क्या आ रहा है ई का आ रहा है, ई क्या आपका होता है वॉवल आपके होते हैं, तो यहाँ भी आपका क्या आएगा आपका एन आएगा। अब इसके है ना बहुत सारे एग्जाम्पल आपका, तो स्टार्ट करते देखो ऐसा नहीं है कि आप बोलो कि नहीं डाउट्स क्लियर हो रहे नहीं हो रहे, तो बस आप ये समझ लेना कि ऐसे वर्ड जिनको बोलने से प-, मैं बोलते वक्त आपको साउंड आ रहा है वॉवल का, तो वहाँ क्या आपका आएगा एन आएगा आपका, ठीक। और उसमें सेकंड आपका यूज़ आपका होता है कि जब कोई कॉन्सोनेंट, अब कॉन्सोनेंट में कौन सा आपका ओनली एच, अब मैं ओनली तो नहीं बोल सकता, मैं ये बोलता हाँ जबकि कॉन्सोनेंट एच साइलेंट हो जाए आपका, तो वहाँ क्या आपका आता है एन आएगा आपका। अब ये तो आप बोल दोगे कि नहीं, ये तो इसमें लिमिटेड वर्ड आपके होते हैं, जैसे कि आवर हो गया, ऑनेस्ट हो गया, ओनर हो गया, तो यहाँ लिमिटेड वर्ड से आपके होते हैं। और सेकंड थर्ड आपका आता है जॉब्स के साथ, ठीक। तो जॉब्स भी कौन सी जिसमें पहला, पहला, पहला अक्षर क्या आपका होता है वॉवल का होता है। अब थर्ड करते हैं आपका यूजेस ऑफ द, अब ये मेन भी है और बड़ा भी है आपका। अब जरा ये करते हैं, स्टार्ट करते हैं पहले से कि it is use before the, the sacred books, मतलब ऐसी होते हैं जो आपके धार्मिक ग्रंथ आपके होते हैं, तो अगर वहाँ किसी धार्मिक ग्रंथ का नाम हो तो वहाँ पे आपका आएगा द आएगा। जैसे डैश कुरान, तो क्या आएगा आपका द कुरान। डैश रामायणा तो the Ramayana. Second thing musical instrument के साथ, कि भाई किसी भी सेंटेंस के अंदर किसी भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट का नाम आ रहा है तो वहाँ क्या आएगा आपका द आएगा। जैसे डैश ड्रम्स तो क्या आएगा द आएगा। डैश पियानो तो द पियानो। डैश गिटार तो the guitar. Third unique things, चाहे मैं बोलूँ सिंपल भाषा में कि ओनली वन थिंग्स, कि ऐसी थिंग्स जो भाई ओनली वन है। जैसे मैंने एग्जांपल दिया आपका कि डैश, एक मिनट, डैश इंटरनेट, तो यहाँ क्या आपका आएगा इंटरनेट एक ही है आपका, ठीक, तो वहाँ क्या आएगा आपका द इंटरनेट। डैश मून, तो यहाँ क्या आएगा आपका द मून। डैश मैंने बोला डैश अर्थ, तो यहाँ क्या आएगा आपका द अर्थ। फोर्थ थिंग आपका आता है सुपरलेटिव से। अब सुपरलेटिव होती क्या आपको पहले बताइए। देखो सुपरलेटिव मैं इजीली बोलूँ तो एक कंपेरिजन होता है आपका, एक का अनेक से। मैंने बोला मैं सबसे अच्छा हूँ या वो लड़का सबसे अच्छा है, वो ब्रांड सबसे अच्छा है, तो यहाँ क्या आपका आता है ओनली द आपका आएगा। जैसे he is the best student in the class, कि जो बच्चा है क्लास में सबसे बेस्ट है। फिर आपका डायरेक्शंस के साथ, जैसे मैंने बोल दिया कि डैश साउथ, डैश साउथ, तो यहाँ आएगा the south, dash north the north. अब यहाँ पे ना कुछ सिमिलर चीज़ आपको जैसे कि कोई मोनूमेंट्स का नाम दे रखा हो, तो वहाँ भी क्या आएगा आपका द आएगा, तो क्योंकि मोनूमेंट्स यूनिक होती हैं, ये ओनली वन आपको।
मैंने बोला इंडिया गेट, तो इंडिया गेट भी क्या आपका एक बिल्कुल यूनिक थिंग है। आज के लिए बस इतना ही, आगे का जितना भी रहेगा हम नेक्स्ट वीडियो में सॉर्ट आउट करेंगे विद क्वेश्चंस विद एग्जांपल्स, और कोशिश करेंगे कि आपके सारे डाउट्स उस वीडियो के अंदर बिल्कुल हम कवर कर दें। अब यही है कि ये मेरी पहली वीडियो है, तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब और जैसे भी हो बस मेरे को आगे बढ़ाओ।